Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्वागत है आप सबका मेरे इस प्यारे से चैनल पे, और आज हम लेकर के आए हैं आपके सामने शॉर्ट ट्रिक। ओके, तो आज हम किसकी ट्रिक डिस्कस करने जा रहे हैं आपके लिए? तो आज हम आपके लिए ट्रिक डिस्कस करने जा रहे हैं इंटीग्रेशन की। ओके, तो हम यहाँ पर आपके लिए इंटीग्रेशन की एक बहुत ही बढ़िया सी, बहुत ही प्यारी सी ट्रिक डिस्कस करने जा रहे हैं और आप उसका बहुत बहुत बार फ़ायदा भी उठाने वाले हैं। आइए देखते हैं क्या है ट्रिक में विशेष, भाई क्या करना है हम लोग को ट्रिक में। तो सबसे पहले इंटीग्रेशन के लिए जो हमारे पास फॉर्मेट यहाँ पे हम ट्रिक लगाने वाले हैं, उस फॉर्मेट को आप नोट कर लीजिए कि आपके पास जो इंटीग्रेशन आपको दिखाई देगा वो इस तरीके का होगा। T की पावर कुछ भी होगा साइन टी, और t की पावर कुछ भी होगा, ओके, और कॉस टी होगा यहाँ पे। ओके, फंक्शन किस तरीके का होगा, t की पावर साइन टी या t की पावर कॉस टी। आपको इसका इंटीग्रेशन करना है। कैसे इंटीग्रेशन करेंगे, देखिए ये दो फंक्शन का प्रोडक्ट है आपके पास में। ओके, दो फंक्शन का प्रोडक्ट है, तो नेचुरली जब आप इसको करते हैं t की पावर n साइन t को, तो आप इसको क्या ले लेते हैं फर्स्ट, और इसको लेते हैं सेकंड, क्योंकि एल्जेब्रिक फंक्शन पहले आता है आईलेट में और सेकंड फंक्शन आता है ट्रिग्नोमेट्रिक। इसी तरीके से यहाँ पे भी फर्स्ट ले लेंगे और यहाँ पे भी क्या ले लेंगे, सेकंड ले लेंगे। अब आपको ट्रिक कैसे लगानी है देखिए, आप ये लिख लीजिए यहाँ पे डिफरेंशिएशन मतलब फर्स्ट फंक्शन, और यहाँ पर लिख लीजिए इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब होता है सेकंड फंक्शन, ठीक है ना। तो फर्स्ट फंक्शन की शुरुआत कैसे करते हैं, ये देखो जब आप इसको लगाते हो ना तो क्या यूज करते हो, first function into integration of second function, मतलब एज इट इज पहला फंक्शन वैसे का वैसे लिख देना। ओके, देन दूसरे फंक्शन का पहली बार इंटीग्रेशन, देखना याद रखना फर्स्ट फंक्शन में एज इट इज फंक्शन रख दो, दूसरा क्या कर डालो उसका इंटीग्रेशन कर डालो। ओके, दूसरा क्या कर डालो उसका इंटीग्रेशन कर डालो, ठीक है ना। तो दूसरे बार में आपने मान लीजिए इंटीग्रेशन इसका कर दिया, तो साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस का कॉस टी। साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस का कॉस टी। साइन टी का डिफरेंशिएशन होता है कॉस टी, और साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस का कॉस टी। चलो आगे बढ़ते जाओ। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको देखो पहले मैं इसको लेकर के इस फॉर्मेट को लेके सॉल्व कर रहा हूँ फर्स्ट वाले को। ओके, कंफ्यूज मत हो जाना, मैं दूसरा वाला भी सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। उसी तरीके से जैसा मैं पहला सॉल्व करूँगा वैसा ही दूसरा सॉल्व होगा। तो पहले मैं फर्स्ट वाला सॉल्व कर देता हूँ, फिर दूसरा देखो। चलो डिफरेंशिएशन ये हो चुका ना, अब इसके बाद आगे बढ़ाओ डिफरेंशिएशन। तो डिफरेंशिएशन कितना होता है, एन टी की power n minus one. Okay, N T की पावर एन माइनस वन, और यहाँ पर कहाँ तक आ गए थे हम लोग, कॉस टी तक आ गए थे। कॉस टी का फिर से यहाँ पे आप जो है क्या कर दो, इंटीग्रेशन कर दो, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, इसके बाद में आ जाएगा कॉस टी का कितना होता है इंटीग्रेशन भाई, कॉस का होता है साइन, ओके, और माइनस तो रहेगा ही, तो कितना आ जाएगा माइनस साइन टी। फिर आगे डिफरेंशिएशन करते जाओ, अगर इसका डिफरेंशिएशन कितना होगा, n into n minus one, और टी की पावर कितना, N minus two और आगे आप फिर से डिफरेंशिएशन कर जाओगे, साइन टी का कितना हो जाएगा इंटीग्रेशन, देखो साइन का होता है माइनस कॉस टी, तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे, ये हो गया प्लस कॉस टी। इस तरीके से आगे आप चलाते जाओगे। एंड then final answer जो है, आप फाइनल आंसर में इसका चिन्ह क्या लोगे, ऑल्टरनेट, पहला प्लस, दूसरा माइनस, तीसरा कितना प्लस। इन चिन्हों का इस्तेमाल करके आप जो है अपना आंसर आप लिख देना। तो आंसर कितना आएगा, देखो ये प्लस है और ये माइनस, तो प्लस इंटू माइनस कितना हो जाएगा माइनस, तो माइनस टी की पावर एन कॉस टी, ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, माइनस एन टी की पावर एन माइनस वन और कितना यहाँ पे साइन टी, ठीक है ना। और फिर इसके बाद कितना है, ये प्लस है ना, हाँ तो प्लस ही रहेगा ना <clears throat> ऊपर वाला, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अपने पास में, ये अपने पास में ये प्लस माइनस साइन टी का इंटीग्रेशन कितना हो गया, साइन टी का, हाँ ठीक है बिल्कुल सही चल रहा है, तो प्लस ही चलेगा, plus n into n minus one into cos of t. चलो ठीक है ना, तो ये तो एक एग्जाम, ये तो एक फॉर्मेट टाइप का मैंने आपको समझा दिया। अब इसको यूज़ कैसे करते हैं देख लो यार, बहुत ही प्यार से यूज़ करेंगे आप, इसको बड़े आराम से यूज़ कर सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है। मैं कुछ एग्जाम्पल लेके आपको समझाता हूँ। जैसे देखो टी की पावर टी साइन, जैसे टी की power one cos t, okay पहले मैं शुरुआत करता हूँ एकदम ईजी क्वेश्चन से। टी की power one cos t d t, तो देखो सबसे पहले यहाँ पे लिख लो डिफरेंशिएशन और यहाँ पे लिख लो इंटीग्रेशन। डिफरेंशिएशन कहाँ से शुरू होता है, वहीं से शुरू होता है, मगर इंटीग्रेशन एक आगे से शुरू होता है। तो कॉस टी का इंटीग्रेशन क्या होता है भाई, ओके कॉस टी का यहाँ पे मैंने कॉस ले लिया क्या क्वेश्चन में, सॉरी सॉरी क्वेश्चन में साइन ले लो, हालांकि कोई फर्क नहीं पड़ता है, साइन ले लो कॉस ले लो, क्वेश्चन में साइन टी डी टी लेके करते हैं। तो ये है देखो सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन लिख दिया, साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन टी का इंटीग्रेशन होता है माइनस का कॉस टी। आगे देखो भाई टी का कितना हो जाएगा डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा और माइनस तो बाहर रहेगा, कॉस टी का इंटीग्रेशन कितना होता है साइन ऑफ टी, ओके और माइनस बाहर बैठा हुआ है। अब चलो चिन्हों का इस्तेमाल कर लो, है ना, चिन्हों का इस्तेमाल करो तो जो साइन आप चिन्ह इस्तेमाल करोगे, पहला चिन्ह क्या होता है प्लस, दूसरा चिन्ह क्या होता है माइनस। बस अब आपको फाइनल आंसर अपना लिखना है। तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा देख लो भाई साहब, प्लस इंटू माइनस कितना हो गया minus t cos t, okay तो plus into minus plus into minus, तो देखिए प्लस इंटू माइनस तो कितना लिख देंगे हम यहाँ पे प्लस इंटू माइनस, तो माइनस टी का कॉस ऑफ टी, ओके और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा साइन टी, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। दूसरा एक बार और एग्जांपल देख लेते हैं इसको। इसको अगर पूरे मेथड से करते तो आप कैसे करते, तो इसको पूरे मेथड से करते तो आप इस तरीके से लिखते टी साइन टी का इंटीग्रेशन, इसको फर्स्ट ले लेते और इसको क्या ले लेते सेकेंड ले लेते। देन इसके बाद आप क्या करते, I is equal to first function into integration of second function, sine t का इंटीग्रेशन कितना होता है माइनस कॉस टी, ओके Minus integration of differentiation of first function one हो जाता और साइन टी का फिर से करते, है ना, माइनस देखो minus integration of differentiation of first function into integration of second function. तो ये जो सेकंड फंक्शन है, सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन कितना आता, माइनस का कॉस टी, और यहाँ पे डी टी होता। तो देखो मजे की बात क्या है, I is equal to, अरे भाई साहब ये टी था बेटा, इसको टी कर लो, तो I is equal to हो गया कितना, minus T cos T, okay, minus का टी कॉस टी, और कॉस टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, कॉस टी का इंटीग्रेशन क्या हुआ करता है बताइए आप लोग। तो कॉस टी का इंटीग्रेशन ये देखो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और कॉस टी का इंटीग्रेशन होता है साइन टी, तो ये बन गया अपने पास में सी लगा दो भाई, ये आपका बन गया आंसर। आप देखो ये कितना ईजिली है, तो ये वाला कितना ईजी है, और अभी तो टी की पावर वन है, जब टी की हाईएस्ट पावर बढ़ेगी तो सोचो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। चलो एक और क्वेश्चन ले ले, है ना, और एक और क्वेश्चन इस ट्रिक से मैं आपको करके बताता हूँ कि देखिए कितनी ज़बरदस्त ये ट्रिक काम करती है। एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं, टी की पावर वन कॉस टी, अभी और बड़े में भी चलेंगे, टी की पावर वन कॉस टी, तो क्या करना है देखो, इसको फर्स्ट ले लो, इसको सेकंड ले लो, यहाँ पर बनाओ डी फॉर डिफरेंशिएशन, यहाँ पर बनाओ आई फॉर इंटीग्रेशन, और यहाँ पर लिखोगे क्या चिन्ह। चलो डिफरेंशिएशन वहीं से शुरू होता है, टी लिख दो, और टी के आगे का डिफरेंशिएशन कितना आएगा वन लिख दो। चलो कॉस टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, कॉस टी का डिफरेंशिएशन होता है कितना, minus sine t, cos t का इंटीग्रेशन कितना होता है साइन ऑफ टी, ठीक है ना। हाँ, फिर इसके बाद साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, तो साइन टी का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस टी। आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं, बस आंसर आपका आ चुका है। यूज़ करो साइन प्लस और माइनस, अल्टरनेट साइन चलता है, पहले प्लस फिर माइनस। तो I is equal to देखो ये कितना हो जाएगा, T sine t, done, minus minus कितना हो गया प्लस, आंसर कितना आ गया कॉस टी। लो भाई आंसर आ चुका है चुटकियों में, है ना, सेकेंड्स में आपका आंसर। कितनी खतरनाक ट्रिक है, है ना। चलो फिर एक और क्वेश्चन हो जाए इस पर बेस, है ना, ट्रिक पर बेस्ड एक क्वेश्चन देख लेते हैं मज़ेदार टाइप का। चलिए ये ले लिया आपने क्वेश्चन, टी की पावर टू साइन टी। अभी तो मैंने पावर टू करी है, पावर थ्री पावर फोर, सोचो कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। टी की पावर टू साइन टी कैसे करना पड़ेगा, तो यहाँ लिखो डिफरेंशिएशन, यहाँ लिखो इंटीग्रेशन, और यहाँ लिखोगे साइन, साइन यानी कि चिन्ह, है ना, है ना। तो यहाँ पे हिंदी में भी लिख दो, चलो एक बार चिन्ह, ये मैंने लिख दिया, ओके। तो सबसे पहले डिफरेंशिएशन वहीं से शुरू होता है, जो लिखा है लिख दो, क्योंकि फॉर्मूला जब आप बिठाते हो तो first function into integration of, मतलब first function as it is छोड़ते हो तो समझ में आ जाएगा, पहले वहीं से छोड़ दो, वहीं से लिख दो, ओके। टी स्क्वायर के बाद में कितना आएगा, टी स्क्वायर के बाद में टू टी आएगा, टू टी के बाद में कितना आएगा, टी आएगा, टू आएगा, है ना, फायदे की बात। चलो लिख दिया। अब इंटीग्रेशन देखो भाई, साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, पहले होता है माइनस कॉस टी, और माइनस कॉस टी का इंटीग्रेशन माइनस माइनस प्लस और कॉस का हो जाएगा कितना, साइन, और फिर साइन का कितना हो जाएगा माइनस कॉस टी। लियो आंसर बनाने का वक्त आ चुका है। पहला साइन क्या यूज होता है प्लस, दूसरा माइनस, तीसरा फिर से कितना यूज होता है प्लस। चलो आंसर लिख दो, तो जो इंटीग्रेशन निकलेगा प्लस इंटू माइनस माइनस ही आएगा, तो कितना हो गया minus T square cos T, ये माइनस है तो ये भी माइनस आ जाएगा, minus two t sine t और प्लस इंटू माइनस ये हो जाएगा minus two cos of t. ये है भाई इसका आंसर। तो इस तरीके से जो है आप बड़े मज़े से कोई भी क्वेश्चन है आप इसको कर सकते हो। चलो एक और क्वेश्चन बड़ा धमाकेदार सा हो जाए तो मज़ा आ जाए यार, है ना। जैसे मान लो कोई क्वेश्चन आपको दे दिया है टी की पावर फोर और साइन टी। अब यदि इस क्वेश्चन को आप डायरेक्टली करोगे तो बहुत टाइम लगेगा, है ना। आई लेट करके आपको मतलब टी क्यू में जाएगा फिर इसमें जाएगा। अब देखो शॉर्ट ट्रिक में यदि करा जाए इसको, बड़े एग्जाम में आ गया क्वेश्चन, तो कैसे करोगे? देखो चुटकियों में क्वेश्चन आप कर सकते हो। कैसे करना है इसको, सबसे पहले यहाँ लिखो डिफरेंशिएशन, यहाँ लिखो इंटीग्रेशन और यहाँ लिखो चिन्ह एस आई जी एन, है ना। डिफरेंशिएशन की शुरुआत वहीं से जहाँ से चलता है, टी की पावर फोर, फिर टी की पावर, हाँ भाई टी की पावर फोर हो जाएगा। पिछले बार मैंने टू टी स्क्वायर लिखा कि नहीं लिखा? ओ भाई साहब ये तो गड़बड़ हो गई। Okay come back come back. तो देखिए मैं क्या कह रहा था, तो खैर पिछले बार तो मैंने टी ही लिया था ना, तो कोई टू टी वगैरह की ज़रूरत ही नहीं थी, मैं कंफ्यूज हो गया था। चलो वापस आते हैं। तो मैंने जो क्वेश्चन दिया था आपको कितना दिया था, मैंने आपको दिया था टी की power four cos t, t की पावर फोर साइन टी। चलो क्वेश्चन डिलीट हो गया गलती से, सॉफ्टवेयर एरर से। एक बार फिर से मैं लिख देता हूँ आपके लिए। देखिए क्वेश्चन क्या है, टी की पावर फोर और यहाँ पर कितना है साइन टी, और आपको इंटीग्रेशन करना विद रिस्पेक्ट टू टी। तो यहाँ पर क्या लिखते हैं डिफरेंशिएशन, यहाँ पर लिखते हैं इंटीग्रेशन और यहाँ पर लिखते हैं चिन्हों के निशान जो कि ऑल्टरनेटिव आएंगे। तो सबसे पहले टी की पावर फोर को एज इट इज़ छोड़ दो। ओके, फिर क्या चलेगा, फिर चलेगा भाई साहब थ्री टी क्यूब। ओके, फिर इसका भी डिफरेंशिएशन तीन तीन नौ और टी का स्क्वायर हो जाएगा, है ना। और फिर कितना हो जाएगा, नौ गुणे दो अठारह टी हो जाएगा, है ना। और अठारह टी के बाद आ जाएगा अठारह। फाइनली देख लो भाई, तो टी की पावर फोर से चले थे तो ये देखो ये गलती हो गई ना, फोर टी क्यूब आएगा, और जब ये गलत तो सारे गलत हो गए। देखो देखो ऐसी मिस्टेक नहीं करना भाई। फोर टी क्यूब ये हो गया, फिर चार तीन बारह टी स्क्वायर, बारह दूनी चौबीस टी हो गया और चौबीस वन जा चौबीस हो गया, है ना। अब चलो इंटीग्रेशन लिखते जाओ। सबसे पहले साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, minus cos t. Sine t का इंटीग्रेशन कितना होता है, minus cos t. Minus cos t का इंटीग्रेशन माइनस तो माइनस कॉस टी का कितना होता है, साइन टी, तो माइनस साइन टी। फिर माइनस साइन टी का इंटीग्रेशन माइनस और साइन टी का माइनस कॉस टी, तो कितना हो जाएगा, ये कॉस टी हो जाएगा। और कॉस टी का फिर से कितना हो जाएगा, कॉस टी का हो जाएगा भाई साहब sine t. Okay, cos t का इंटीग्रेशन है ना, कॉस टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन टी होता है। और साइन टी का फिर से इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, साइन टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा माइनस का कॉस टी। आंसर बना लो भाई साहब। चिन्ह क्या यूज करोगे, plus minus plus minus plus, बस। अब तुम मल्टीप्लाई करते जाओ प्लस, तो ये कितना हो जाएगा टी की पावर फोर कॉस टी, और ये भी माइनस का, क्योंकि प्लस इंटू माइनस कितना आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। क्या चल रहा है, ये इंटीग्रेशन चल रहा है। थोड़ी जगह बना के लिखो तो मज़ा आएगा। ओके, ओए यार क्या हो रहा है आज, बात बार बार सॉफ्टवेयर में ग्लिच आ रहा, बच्चों माफ़ करना मुझे।
ओके, तो बच्चों I am very sorry एक बार फिर से इस क्वेश्चन को मेरे को रिपीट करना पड़ रहा है क्योंकि सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आई है जिससे कि ये पूरा का पूरा शीट जो है टर्मिनेट हो गई है। तो एक बार मैं फिर से कर दूंगा, आप लोग स्पीड बढ़ा करके देख लीजिएगा, चला लीजिएगा काम। चलिए, तो क्या चल रहा था क्वेश्चन में? क्वेश्चन में चल रहा था टी की पावर फोर जो है साइन टी लेकर के मैं चल रहा था और यहाँ पे डी टी है। ओके, आप चाहो तो एक्स की पावर फोर भी कर दो, कर दूँ एक्स की पावर फोर, लो भाई कर देता हूँ। एक्स की पावर फोर आपने कहा साइन एक्स और डी एक्स, आपको इसको इंटीग्रेट करना है। कैसे इंटीग्रेट करोगे? देखो एक्स की पावर फोर साइन एक्स है, तो मैंने बताया था ना डिफरेंशिएशन यहाँ लिखो, यहाँ इंटीग्रेशन लिखो, और यहाँ पे क्या यूज़ होता है, साइन यानी कि चिन्ह इस्तेमाल होते हैं। ओके, अब देखो डिफरेंशिएशन में कहाँ से चलोगे, एक्स की पावर फोर से, फिर अगला कर दो डिफरेंशिएशन फोर एक्स क्यूब, फिर कितना हो जाएगा तीन चौके बारह, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, फिर कितना हो गया चौबीस एक्स, और फिर कितना हो गया चौबीस हो गया। ओके, पावर फोर है तो पाँच टर्म बनते हैं। अब चलो इंटीग्रेशन लिख दो, साइन का कितना होता है इंटीग्रेशन, साइन का इंटीग्रेशन होता है माइनस का कॉस एक्स, माइनस का माइनस रहेगा, कॉस एक्स का कितना हो जाएगा फिर साइन एक्स हो जाएगा इंटीग्रेशन, फिर माइनस साइन एक्स का फिर कितना बन जाएगा भाई साहब कॉस एक्स बन जाएगा, फिर कॉस एक्स का कितना हो जाएगा, कॉस एक्स का हो जाएगा साइन एक्स, और साइन एक्स का कितना हो जाएगा माइनस का कॉस एक्स। तो सारे इंटीग्रेशन यहाँ तक अपन ने कर लिया। अब चिन्ह लगा दो भाई साहब, चिन्ह ऑल्टरनेट, पहला प्लस, दूसरा माइनस, तीसरा फिर से प्लस, चौथा फिर से माइनस और फिर से प्लस। अब आ चुकी है इंटीग्रल लिखने की बारी, तो बेटा इंटीग्रल लिखना शुरू करो। प्लस इंटू माइनस कितना होता है माइनस, तो माइनस एक्स की power four cos x, minus minus plus तो टोटल प्लस हो जाएगा, है ना। तो कितना हो गया फोर एक्स क्यूब और साइन एक्स प्लस, प्लस ही है तो कोई चिंता की बात ही नहीं है, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और कितना कॉस एक्स और माइनस इंटू प्लस तो कितना हो जाएगा माइनस हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स इंटू कितना का साइन एक्स, और फिर माइनस ट्वेंटी फोर एक्स था और प्लस इंटू माइनस कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर कॉस एक्स। तो मित्रों ये बहुत ही प्यारी ट्रिक है, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है, और इस ट्रिक की यूज से आप जो है कोई भी क्वेश्चन आएगा किस टाइप का, x की पावर n साइन एक्स या होगा या x की पावर n जो होगा कॉस एक्स होगा, उस आप कर सकते हो। ध्यान के रखना है आपको डिफरेंशिएशन के टर्म्स लिखने हैं। ओके, जहाँ से शुरू होगा वहीं से लिखना है, ओरिजिनल मतलब एफ एक्स से शुरू होगा तो वही लिख देना जो भी आपका होगा मतलब। ओके, आपको इंटीग्रेशन के टर्म लिखने हैं, फिर आपको यहाँ पे चिन्ह लिखना है और आपको कंजिक्यूटिवली यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस जैसे भी करना आप करते जाइए, आपका इस तरीके से आंसर आ जाएगा, है ना ज़बरदस्त ट्रिक। तो आप लोग इसका इस्तेमाल करिए और एंजॉय करिए। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.